प्रोग्रेम 45 Minutes के साथ मैं हुना ही चौह लेगी आज के प्रोग्रेम में हम बात करेंगे चाइल्ड अग्यूस के हवाले से बच्चों पर जिनसी तश्दूध होता है और बहुत सारी केसिज आथे होते हैं जो रिपोर्ट नहीं होते हैं जो केसिस रिपोर्ट होते हैं और मंदर आम पर आते हैं उनके हवाले से मीडिया पर भी बात होती है और वो केसिस आप तक भी पहुँचते हैं जैनप का केस के हवाले से आपने सुना मीडिया पर भी और लोगों ने आवाज भी उठाई इससे पहले कुछूर के हावाले से जो स्काडल आया वो भी हमारे सामने है कुछ रसा पहले हमने देखा कि फते जंग के गाउं में एक छोटा सा बच्चा जो है वो मज़्स में इबादस के लिए गया और उसके बाद वो घर वापस नहीं आया और कुमे से उसकी लाश निकाली गई इसी किस्म के बहुत सारे ऐसी केसिस हैं जो हमारे सामने आते हैं अभी कुछ रोज पहले पारा चैनार में भी एक छोटी बच्ची के हावाले से ये वाक्या हुआ सिंध में एक 13 साला बच्ची के उपर जिनके तशदूत किया गया और 13 साल के उमर में वो बच्ची मांग बन गई इस किसम के बहुत सारे ऐसी केसिस हैं जिन पर बात करने की ज़रूरत है और अभी रीसेंट जो वाक्या हुआ उसके हमारे से अगर मैं बात करूँ सुहेल अयास नामी एक शक्स को गिरिफतार किया पुलिस में तो टार्टर्ड अकाउंटेंट है ब्रावल सुइंडी में ये वाक्या पेश आया और वो बच्चों को अब्यूस तो करता ही थारेकिन साथ ही साथ वो बच्चों की वीडियोस भी बनाता था और उसको फ्रोक्त करता था ये वाकियात ऐसे हैं जो सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बलकि पूरी दुनिया में होते हैं ग्लोबल फिनॉमिनल है ये लेकिन पाकिस्तान में हम इसकी रोक्त हम के लिए क्या कर सकते हैं हमारे इदारे क्या कर सकते हैं वाल्डेन की क्या जिमेद करें उन्हें good touch bad test के हवाले से बताएं और उन्हें ये बताएं कि वो अच्छनवियों के बास ना जाएं बहुत आरी ऐसी चीज़े हैं जिन पर हमें बात करने की जुरूरत है आज के प्रोग्राम में हम बच्छों की नफियाद के हवाले से डिस्कस करेंगे कि वो बच्छे जो इस किसम के इवेंट्स का शिकार हो जाते हैं दिन के साथ जो वित्तम होते हैं उनकी जिन्दगी किस तरह से गुजरती है उनकी पूरी जिन्दगी पर इसका क्या impact आता है पैरेंटिंग के हवाले से बात करेंगे कि बहां क्या issues है किस तरह से आप अपने ब में मुलवस होते हैं उनकी साइकी क्या होती है किस किसम की नफियात उनकी होती है कि इसकदर गणावने काम करने से भी वो गुरेज़ नहीं करते हैं आजके प्रोग्राम में इस तमाम तरह वालों से बात करूंगी इंट्रो लंबा हो रहा है लेकिन कुछ आदाद औशमार यहां पर मैं चाती हैं तोड़ास आपके शेयर कर लूँ एक NGO हैस साहिज जिसके मताबिक 2018 में रोजाना 10 से जाइब बच्चे और जबके 2019 के शुरू के 6 महीनों में रोजाना 7 से जाइब बच्चे जो हैं वो जिनसे तशदूत का निशाना बनते रहे हैं पंजाब में ये क हैं जिसके अवाले से नोंने बात किये और उनके जो आदादों शुमार हैं उनके उम्ताबिक 2018 में 3832 बच्चों को जिनसे तशदूत का निशाना बनाया गया इनने 2000 चुरूरार में बच्चिया हैं जबके 1738 इसमें बच्चे शामिल हैं और वो केसे जो पुलिस टेशन में रिपोर्ट हुए हैं उनकी इतादा 3,307 है हम क्या कर रहे हैं और इसे में क्या हमें करना है क्या हमारी जिम्दारी है इस पर बात होगी आज के प्रोग्राम में और हमारे साथ जो पामिलिस मौजूद हैं इंसे इंट्रडक्शन आप से करवा देती हूं मौहमत पैसल गरान ठीकी बहुत शुक्रिया वजाला सैथी साहिबा आपका भी प्रोग्राम में वक्तेने के लिए डॉक्र आईशा मिनहाद साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं स्टाइल साइकॉलिजी पे बहुत ज्यादा काम करती हैं डॉक्र आईशा साहिबा आप असिस्टिन प्रोफेसर है आपका भी बहुत शुक्रिया डॉक्र आईशा साहिबा हमें जोइन केने के लिए इनके साथ डॉक्र अब्दुल महाव यूसुफ जई साहब हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर आप से डिपार्टमेंट शुफा इंटरनाशनल हॉस्पिटल और हमारे साथ आपका भी साह बहुत शुक्रिया और इनके साथ प्रोफेसर डॉक्र टर अपतारहसन साहिबा हमें जोइन कर रहे हैं प्रोग्रम में अप carrying परसेन है university बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहिबा आपका भी हमेरे प्रोग्रम में वाë देन के लिए में डिसकेशन का सासल गाना साथ कुछ आदादों शुमार मैंने बताए जो कुछ एंजियोस पुगारा की तरफ से सामने आए हैं तो आप हमें ये बताईए का अगर हम किछली बहुत सारे कुछ सालों के कंपारिसन करें अब सिटूइशन क्या है अमरान नामी शक्स को फांसी भी दी गई जानव का किसमे लेकिन इसके बावजूद ये केसिस कम नहीं हुए ये जर्म रुका नहीं है किस पिसम की सजाएं बेदी चाहिए क्या किया जाना चाहिए कि कमस्कं ये जर्म कम तो हो पर जी बहुत शुक्तिया आपको जिसना आपने खुद ये बताया कि ये एक सोशल टैबू है एक तो बहुत बड़ी वजाए इसकी ये है कि बहुत सारे केसे जो है वो पलीस को रिपोर्ट ही नहीं होते और वालदैन स्पेशिडी परदा डाल लेते हैं अगर छोटे बच्चे के साथ को ऐसा केस हो भी तो वो ये समझते हैं कि शायद इसका फ्यूचर जो है वो डैमेज हो जाएगा हमारी बनामी हो जाएगी तो इस किसम के इशूज हैं जिसकी वज़ा से बहुत सारे केसे नहीं समझता हूँ अन्रिपोर्ट चले जाते हैं लेकिन जैनब का जो केस था वो एक टेस्ट केस बना हमारे लिए पंजाब पुलीस के लिए और उसमें बड़ा स्पीडी ट्राइल हुआ हमारा पुला क्रिम के एक एक टीए केस में इतनी जल्दी ट्राइल भी हो और कन्विक्शन भी हो जाए ये तो एक टेस्ट केस था लेकिन इसके लावा बहुत सारे केसे जो रोजाना की बनायात थे आल ओवर पंजाब या पूरे पाक्सान में दर्च किये जाते हैं उनका ट्राइल इतनी इतार नेट्रल वे में के ये केसिस कम होने चाहिए थे लेकिन अगर आप मैं बड़े शहरों की बात करूँ कुछनावाला फैसलाबाद, मुल्तान और आवल पिंडी यहां पे केसिस पिसे साल से ज्यादा दर्च होएं लेकिन इसकी ये वज़ा नहीं है कि उसका असर नहीं कि अगर ऐसे चाइल्ड अब्यूस केसिस होते हैं तो इसको एक मखसूस मुदत में इनको अंजाम तक पहुँचा देना चाहिए, क्या इस सरह से कुछ ऐसा नहीं हो सकता, ताकि जो लोग रिपोर्ट करते भी हैं, आपने पहले भी कहा कि कल्ट्रल टैबूस हैं, बहुत सार इसे हर्डल होती हैं, लोग उसके बावजूद अगर ठाने में पहुँच जाते हैं, रिपोर्ट करते हैं तो उनको इंसाफ जल्दी मिल रहा हैं, जी बिल्कुल हमारे सिस्टम में तो ये चीज़े मौजूद हैं, लेकि नॉर्मली ये केसिस होते हैं थोड़े देर से मेरे ख्याल में इसको थोड़ा फोकस हमें करना चाहिए, क्योंकि वो कहते हैं कि बच्चे सब के सांजे हैं और बच्चे हमारा मुस्तबिल भी हैं, तो मेरे ख्याल में बच्चों के केसिस पे हमें ज्यादा फोकस करना चाहिए, और स्पेशल कोट्स होनी चाहिए, जिसमें in cases को trial दिया जाए और death penalty है इसमें बिलकुल है 371 के तहर death penalty भी है किसी बच्चे के साथ इस किसम की जिनती तशद्द करना लेकिन इसके इलावा मेरे ख्याल है उसको हमें conspiracy करके society को भी बताना चाहिए कि ये जो शक्स है ये एक sex offender है और इसमें बच्चे के साथ ये हरकत की थी होता ये है कि इस चीज़ को हम भुला देते हैं कुछी दिनों बाद और अगर वो केस हो भी जाए तो वो खमोशी के साथ उसको वो सदा हो भी जाए बढ़ ठीक हैं रोम बरावन लोग उसको इतना पुरा नहीं समझते हैं ये रहूं वो कहते हैं ठीक है जी सुला भी हो जाती है कई जफ़ा तो इसमें की टीज़ें होती हैं मुझे गजाला साहबा की तरफ भी जाना है लेकिन तासल साथ एकमट का फिर आपकी तरफ रहूंगी ये सोहेल आयाज नामी शाफ का जो केस हुआ है जो चार्टेड इकमटेंट है उसके हवाले से थोड़ा साफ हमें बता पाएंगे कि इस वक्त किस मरहले पे हैं मैं उसके मुतलिक आपको बताऊं कि पेड़ोफेलिया एक बिमारी है तो इस कुल्फरेट वस शुफरिंग फ्रॉप बारा मैं करूंगा कि यह हरकत करना और फिर उसको फिल्माइज करना उसकी लाइफ शेरिंग करना यह चीजें जो हैं इस पर मेरा खाल पर हमें अपने साइबर जो हमारा यूनिट है साइबर क्राइम यूनिट उसको भी इसको फिल्टर करना चाहिए ऑन दी वैब यह जो डाक वैब वाला कॉंस अर्ट इसको बहुत ज्यादा आम होगया इस पर भी काम करना था और सैंबली से उसको एक्सेप्टेंस भी मिल गई है बट उसको इंप्लिमेंट होने के लिए उसकी कुछ लीगल इक्यूनाज हैं जिसके थूँ वह जा रहा है लौस तो बहुत सारे पहले भी हमारे पास है मौजूद हमें अपनी ससाइटी को अपने लोगों को वोकली उनको अवेरनेस देनी है और ससाइटी की अवेरनेस देने के लिए जो जैसे आज ही हो रहा है इसके बहुत सारे पास है यहां पर हजरात को भी थोड़ा सा होना चाहिए क्योंकि यह future mothers हैं जो बच्चेयां बैठी भी हैं future teachers भी हैं और वो भी हैं counselors भी बनेंगी इंशाला हमें लड़के भी चाहिए जो कि बातों में involved हों इस बारे में बात करें इसको taboo ना बनाएं और जो laws हैं उनको implement करने के लिए जितनी society की awareness होगी जितना उसके बारे में बात की जाएगी उतना ज्यादा वो laws जो हैं वो forcefully implement होंगी अगर एक बाक्या होता है और उसके बाद वो बाक्या गुजर जाता है और उसके बाद आप भूल जाते हैं और society का उसके अंदर continuous role नहीं रहता तो मेरा ख्याल है कि फिर वो laws भी उसके फोर्सफुली implement नहीं होंगे तो I think government की तो responsibility है और sustainable development goals इसके बारे में आपने सुना होगा 17 goals है और मिसस 16.2 जो है वो child protection और इसी के हवाले से है कि बच्चे बच्चों के rights जो थे वो internationally पहले defined नहीं थी और religion में तो defined है मगर वो उस तरह से defined नहीं थे और ये 2006 में उसको बच्चों के उस protection को accept किया गया और 2030 तक ये internationally जो भी United Nations से related countries हैं जो उसके members हैं उन सबने वादा किया है कि 2030 तक अपने जो sustainable development goals हैं जिन में child protection भी एक एहम goal है उसको भी पूरा किया जाएगा अब हमारे हां क्या situation है हम अचीव कर पाएंगे और 2030 की बात हम नहीं है ये सारा अखमीवार के मैं अज़िए मैं नहीं समझती कि वो हम जब तक implement कर पाएंगे जो मैंने जिक्र किया कि जब तक हम communities को parents को teachers को psychologists को doctors को सब को इस पूरी community को aware ना करें और इसे ट्याबू ना बनाएं किसी बच्ची या बच्चे के साथ अगर ज्यात्ती होती है तो उसमें जरूर negligence का होता है मगर उसको फिर legality के हिसाब से उसको address होना बहुत एहम होता है और अगर लोग इसको नहीं समझेंगे इस एहमियत को कि एक पू रिपोर्ट होने का मतलब है कि आप उस सदमें और उस तकलीव की हालत में भी जाके ठाने में एक रिपोर्ट लिखा रहे हैं रिपोर्टिंग से स्टेटिस्टिक्स आते हैं डेटा आता है कि आपकी महाश्रा कितना downtrodden है कितना गिरावाय है और कितना उसे उठाने की जरू दसमें भी जाता है युई प्रागे बढ़ता नहीं है डॉक्तर आईशासाथा की साहवागी साहवा की जाते हैं डॉक्राइशा मिनार साहवाजा अभी हमने एधारे क्या किया रोल में एक इस तेट अ्धिप इस्जामात कर रही है इसके बात लीए अब हमाज़ाते हैं इ एक नॉर्मल इंसान के सरा अपनी जिन्दगी गुजार सकता है? जी, मेरे खहले ये इतना तकलीफ ले वाक्या और सद्मा होता है कि इसके बहुत गहरे नफसियाती असरात होते है और बहुत नफसियाती तोड फोड़ करता है ये बच्चों में और कुछ शॉर्ट टर्म अफेक्स भी हैं लेकिन जब अब्यूज खतम भी हो जाता है तो असरात तो खतम नहीं होते तो मेरे खहले ये तामर्ग उस बच्चे के साथ चलते हैं जिसमें बच्चा उदासी में जा सकता है ट्रस्ट इशूज क्योंके बड़े लोगों का काम है माँ बाप का के बच्चों को प्रोटेक्शन दें और जब बड़े ही उनको अब्यूज करते हैं तो फिर उनका जो ट्रस्ट है वो दुनिया पर तूट जाता है बच्चों के साहिए उनका की जंदगी को बेरब होता है पर्भी बड़े जन्सट एक जब दामेज हो जाता है इंसान को पर उनको पर उसका आप किसी हदी की ठीक कर परते हैं और नफस्यादी तोर पर मजरू हुए वे इनसानों को ठीक करना हमें 100% चाहिए बहुत मुश्किल है तो इस सो मच बेटर कि हम ये जुरम और ये मसला होने ना दें और अपने बच्चों को बहुत प्रोटेक्ट करके रखें लेकिन एक दफ़ा अगर हो जाता है आपने क्या सवाथ उचाता है कि अगर ये इन बच्चों के साथ हमें कैसे बेव करना था है ये अगर एक बच्चा बिल्कुल आइसोलेशन का शिकार हो गया है वो अपनी पूरी जिन्दगी डर खौफ और इसी एहसासे जुर्म के साथ गुजार रहा है तो ये तो बहुत गलत किसम की चीज़ हो गया है तो मिजॉरिटी उसे बच्चे तो आपको बताते भी नहीं है लेकिन अगर डिस्क्लोशर हो और वो घर में फैमिली में किसी को बताए तो उसको डील करना अच्छी तरह बहुत जरूरी है अगर हम उसको सनब कर दें या तवजह ना दें या कहीं चुप कर जाओ बताना नहीं है तो वो एहसासे शर्मिंदगी और जुर्म फिर और बढ़ेगा और उसमें और मसायल पैदा होंगे इसलिए जब अगर कोई बच्चा आपको बताता है तो आपने फुल सपोर्ट देनी है और प्रिटेक्शन देनी है मैं चाहते हैं कि डॉक्टर वहाब साब की दिरफ चलते हैं फिर हम बात करें बच्चों की नफियात के हावाले से बो लोग जो ये जर्म करते हैं उनकी नफियात के हावाले से भी बात करें कि जरूरत है अक्सर ये कहा जाता है एक आम पर्सक्चन ये है जिन लोगों के साथ इस किस्टिन के केसिस हुए होते है या ऐसा कोई उनके साथ तशदध हुआ होता है शायद वो लोग इसमें ज्यादा इन्वाल्व होते है और वही उसी किस्टिन का रियक्शन सोसाइटी की तरफ देते है से क्या ये पर्सक्चन दुरूस है उनकी नफियात के हावाले से भी बताईए का क्या सोच होती है कि इतना गिनाओना किसम का आप काम करें बहुत शुक्रिये जी ये इंतहाई अहम सावाल है क्योंकि इससे एक मित इसोसियेटेड है और वो मित ये है कि जो लोग ये काम करते हैं वो नफियाती मरीज होते जो कि मेरा ख्याल है इसको बस्ट करने की बहुत जरूरते नफियाती मरीज बुजरिम नहीं होते और जिन लोग जिन जो लोग जितना भी हम देखते हैं लेटर्चर में या रिपोर्ट होते आम तोर पर यही होता है कि जी ये जो पर्पेट्रेडर है उसको कोई नफियाती बीमारी है और उसको कोई जहनी मरीज है उसको कोई जहनी मरीज के तोर पर डील करना चाहिए दाक्टर के बास ले ना जाए ये मेरा ख्याल है कि मुझे इसका वो तो नहीं पता स्टेटिस्टिक का तो नहीं पता लेकिन नफसियाती मरीज एसेंशिली करिमिनल नहीं होते और इसका नुकसान बड़ा यह होता है कि जो नफसियाती मरीज और बीमारिया है वो अलिडि स्टिक्माटाइज है उस से और भी स्टिक्माटाइज हो जाते है इसाकी तरह मैं एक बिसाल लेता हूँ एक दफ़ इस तरह हुआ कि एक वाक्य हुआ जिसमें किसी ने किसी मुर्दे को खबर से निकाल कि और पिर रूँ किया तो उसके बाद अख़बारों में ये रिपोर्ट हुआ कि जिसने ये काम किया है उनको तो स्कीजूफरी ने आए अब स्कीजूफरी ने तो हमारे बहुत सारे मरीज़ हम देखते हैं आप समझ सकते हैं कि पर उसके फैमिली में स्कीजूफरी ने कि जो पैशन से या उनकी जो फैमिली ने उनकी क्या गुजरती होगी कि क्या वो मरीज़ों को निकालते हैं और पर का भी लेते हैं यह मित जो है इसको डील करने के लिए साइन्टिफिक तरीके से में जाना होगा यह क्रिमिनल्स होते हैं अब यह डी आईई साब ने कहा कि जो पीडोफीलिया पीडोफीलिया इस लिस्ट इन पॉइंट जीरू वन परसंट मतलब इतना कम उसका हो है तो लेकिन उसका प्रिमिनल्स इतना कम है आम तोर पर यह क्रिमिनल्स होते हैं जिसके बहुत सारे मौटिवेशन होती है जिसमें सबसे अहब मौटिवेशन जो है उनकी अंदर की जो डिस ओर्डरली परसनेलिटी है उसका है पिर उसमें जहादातर वो गेंग्ज होते हैं जिसमें फाइनशल मोटिवेशन होती कि यह आप ने एक बात कही जो कि बहुत इंपौर्टेंट है इसको हम इल्मिलिस की आप में साइक्वार्ट्रिय साइकालोजी में साइकल आफ एब्यूज कहते हैं इस बारे में बहुत सारा लिटरेचर है कि जो लोग खुद से बच्पन में वेक्टम रहते हैं, उन वो देर मोर लाइकली तो पर्पेटरेटर इन फ्यूचर, तो ये एसेंशली जो प्रिवेंशन है, जिसकी तरफ डाक्राइशन है, इसारा किया, कि जो प्रिवेंशन है, और पर जो इन्स्टीशल ग्रोथ या इन्स्टीचल प्रिवेंशन है, बचों को बता दो कि किस पराकी प्रिवेंट करे अपने अबों, ये भी मेरा ख्याल है कि कुछ ज्यादा साइंटिफिक नहीं है हाँ आप किसी हर्थ तक तो बता सकते हैं लेकिन हमारे इस्टिउशन, हमारे कम्यूनिटी जनरले हम एजे हुमन बिंग क्या करते हैं ये भी तीसरा बड़ा मेत है कि जी हम तो मुसल्मान है इसलामी माश्रा है, यहाँ पे तो होता नहीं सबसे ज़्यादे यहाँ पे होता है उसकी वज़ए यह है कि हमारे जो इंस्टिउशन है खाव लीगल हो, खाव पुलिटिकल हो, खाव कम्यूनिटी रिलेटिस हो वो इतने वीक है, कि हम इन चीज़ों को पकड़ नहीं सकते और इस तरह के जो अब्यूजर है, या पर्पेट्रेटर्स है या जो गराओन मुझरिम है, उनको सजा ही नहीं मिलती लोंगा तो ख्याल यह है कि यह जरुम करते है जो रिसर्च है, उस से थावित है जो आपने बता है, और इस को ब्रेक करने की जरूरत है मैं जाती हूँ कि डॉक्टर इस्थाखार साहिबा की तरफ भी चलते है डॉक्टर साहिबा नहीं समझते हैं कि सिर्फ बच्चों को ही ट्रेंट कर लेना जाहिर है कि वाहिद हल नहीं है, हल की तरफ आप जा सकते है, उसका एक अहाम हिस्था है तो डॉक्टर साहिबा पैरेंटिंग के इस्थाखार से हमारे हाँ माएं बड़ी खुश होती है जब छोटा सा बच्चा आ रहे के बाद चला जाता है कि वागा ये तो हमारे बचे की बड़ी प्लाजेंट नहीं चाहरा और बड़े लोग खुश भी होते है क्या ये दुरूस अमल होता है? क्या अफिर्दार होता है माबाब का? देखिए ये अइडेंटिफाइ करना कि ये सेक्शल परप्रेटर है या नहीं है बहुत मिश्कल है क्योंकि वो हर क्लास में होते हैं, हर एज ग्रूप में होते हैं, हर कर्चर में होते हैं क्योंकि बड़ा दिफिकल्ट है लेकिन उनके कुछ इमोशनल और सोशल फीचर हैं जो हम अइडेंटिफाइ कर सकते हैं दो तरह के सेक्स ओफेंडर हैं एक वो हैं जो 13 और बिलोग के बच्चों को अटाग करते हैं दूसरे वो हैं जो 13 तो 16 जियर के तक करते हैं और इन दोनों में कुछ कैटेग्रीज में फर्क हैं अगर स्टेटिस्टिक्स को देखें अजल जो वजह है वो शायर सोसाइटी के अवेरनेस भी है और दूसरा यह के बच्चों की भी कुछ ट्रेनिंग होनी चाहिए जब जैनब का केस हुआ तो तब मैंने नेट पे देखा एक बड़ा अच्छा केस हुन देखाया के छोटे बच्चों को जो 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 6-7 यह ओल है उनकोई कहते हैं कि we are all ourselves and we don't let anybody come and touch us if we don't like it and sometime even that is not enough then they were pointing out with the help of a doll if somebody wants to touch you in front or in your back I think you should resist it and you should talk to someone पर पर वालदेन को भी तो प्रेंग करने की जुरुत है मौशे को भी आधानी की जुरुत है अधरेतने उस वह ज़्यदा शाहिए हमें इसमें मैं यह कहूंगी कि हमारे हाँ एक खास बात है और मैं हमेशा बड़ी विद्मन की अफनाइटी रही हूँ कि बच्चों को बिरिंग अप करना उनकी दिखेदाश करना मा और बाप दोनों का फर्द है लेकिन हमारे घरानों में बच्चे जो हैं वो इंटारली मा की जिम्मदारी है मां की जिम्मेदारियों में उसका खाना पकाना घर को देखना ऐसफर्वंट को देखना बच्चों देखना चामन मैं बाप उसमेंट है जारे हो जारे हो जागुआ प्रिक्षपी नेकतं हुग जारे हो जायरE तो दूसी बात यह कि पर उसको यह भी एजूकेट होना थे इस बच्चा कोई विक्टमाइज हो रहा है उसके स्म्टम क्या है थैला स्म्टम तो यह है कि बच्चा जो है वो एक ड़ू पर शाय हो जाएगा जो विड्राउन हो जाएगा उसका वो हसना, भोलना, बागना दॉडना बड़ा कम हो जाएगा जाती है कि चाहे भी शुकिए इस साइड, ते दुड़िकी, ते इस ए लिए लगाशना, और जरल्लियों हो जाता जाता है पर्परेटर जो हैं बच्चों को ड्रा देते हैं और आपको उन वजुहात को जानने की जरूरत है डॉक्साइब आप लोग के तरफ तुबारा आएंगे अभी मुझे एक ब्रेक लेना है और ब्रेक के बाद अब हम वापस आएंगे तो ऑडियंस के तरफ जाएंगे उनके अप्लेडियो हमारे साथ रही ही गड़ जितना ज्यादा इस्तेमाल उतना ज्यादा गैस बिल गैस का खेर जरूरी इस्तेमाल बिल में तेज़ी से इजाफे का बाइस बनता है पहली स्लैप पर बिल 272 और दूसरी स्लैप पर 889 रुपय तक आ सकता है याद हके तीफरी स्लै का इतलाक होते ही गैस बिल में तीन गुना से जाइद इजाफा हो जाएगा और चटी स्लैप पर गैस बिल कम असकम 18,000 तक पहुँच सकता है गैस बिल भी कमी के लिए अपने गिज़र में गैस से वर को और टाइमर डिवाइस का इस्तेमाल करें और करने के लिए 1199 पर कॉल या हमारे ट्वीटर और फेस्बुक अकाउंट SNGPL अफिशल पर राप्ता करें स्वी नौधरन गैस वलकम बैक तो दे शो वाले से नजरी नाज के प्रोग्रम में हम गुपतबू कर रहे हैं और इस वक्त में ओडियंस के तरफ दारीं ओडियंस के सवलात हम प्रोग्रम में शामिल करें और टू ओडियंस अपना इट्रोड़क्शन करवाएं और सवाल भी घिजेगा मेरा नाम मरहमा श्रम्स है और मैं स्टून्ट हूं के निकाल साइकोलोजी की शिवात आमेरे में लाटीन उस्टी में मेरा सवाल यह सर के जो ऐसे जहनी मरीज हैं इस पीपल हो प्रें चाइल्ड सर क्या इनको ऐसा बनाने में स्टूसाइटी भी रोल प्ले करती है या सिर्फ किसा सारह इनके अंदर से आता है और ससाइटी में क्या पॉर्णोंग्राफिक सेक्टर है जो इसको इसको इंडिकेट कर सकता है थेंक्यू ठीक है, सुसाइटी के रोल के वाली से बात करते हैं, कुछ और सवाला के लिए लिए हैं सरभाब आप से मेरा क्वेस्टेन है कि सर आपने कहा है कि हम सेक्स एडुकेशन बच्चे को नहीं दे सकते हैं तो हम कैसे अपने बच्चे को किस तरह उसको बचा सकते हमें क्या करना चाहिए है मैं विशी श्वाफ स्वाफ सिपातामीय मिलेट उनिवर्स्टी मेरा सवाल है मैं डॉक्टर इस तरह आपने बात की कि 35% वो होते हैं जिनको विक्तिम जानता है ठीक है आप सब लोगों ने ये बात की कि मैंटली प्रॉब्लम होते हैं उन लोगों के साथ जो ये सब काम करते हैं तो वो बंदे जिनके साथ मैंटल इल्नेस नहीं होती है जो सिर्फ जैसे आजकर हमाई पस मीडिया के सेक्शियल पॉण वीडियो हमाई पस आ रही है तो उसके तो जो स्टिमिलेट होते हैं या जिनको वैसे अर्जिस होते हैं या फिर हम बात कर लेते हैं कि जिस फॉर फ़न तो हम क्या हमें उन्हें पनिश्मेंट देनी चाहिए कोई ऐसा ला है आप लोगों ने ये कहा कि मतलब अगर कोई हमाई पस रिपोर्ट होती है तो कॉम्प्रोमाईज हो जाता है पहला कॉशन ये और दूसरा ये कि क्या सिर्फ ये important है कि बस हमारे पस statistics आने चाहिए कि हमारी society किस तरफ जा रही है अगर एक इंसान कॉम्प्रोमाईज कर रहा है तो वो क्यों कर रहा है वो तो एक example छोड़ रहा है society पे कि अगर next कोई है तो किसी मुझरिम को वो मतलब एक मौका मिल रहा है कि ठीक है हम ये करेंगे तो कोई बात नहीं हम भी कॉम्प्रोमाईज कर लेंगे क्या पुलीस और हमारी एजन्सी और लॉट को ऐसा नहीं करना चाहिए कि ये जिना है ये जुर्म है ये हमारे इसलाम में भी मना है हम उसको ऐसी सदादें कि अगला कोई ऐसा कर ही ना सके असलाम हमारे नेम इस आमनासिम और इस तूडेंट इन इंटर्णी ओवर है और ये जिस के ये जो होते हैं जो इसके अंदर होते हैं प्रिटर्स तो इसके लिए क्या प्रिविंटिव मेर्यर लिये जा रहे हैं मेरा question basically media से related है कि media पर इसको इतना exposed इतना किया जाता है जितना ही result नहीं होता तो automatically जो child abuser है उसको पता है कि ये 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 protocols है जिसके through में जाओंगा और end result मेरा result नहीं होगा so this is what basically उसको जादा जो है इंस्टिगेज करता है towards child abuse so this is basically media coverage पर जो मेरा question है ठीक है okay इस पर भी बात करते हैं एक सवाला और ले ले लेते हैं सब्सक्राइब करें कि हमारे सिस्टेम में कब इस टाइप के रिफॉर्म्स आइंगे रिपोर्ट हुआ है केस तो उसमें अब हमें पता है कि वह कर्प्रेट है तो हम अब किस चीज़ का वेट कर रहे हैं कि हम उसको अभी ही सजा क्यों नहीं दे रहे हमें क्या जरूरी है कि हम उस पूरे एक फ्रॉसेस से गुजरें जिससे हर जो है कर्प्रेट गुजरता है और आखिर में कुछ नहीं होता Assalamualaikum जी मेरा नाम फरुख एक्राम है और मैं इंपलाई हूँ शपात अमीर मिलेस यूनिश्ची का बेसिकली मेरा सौल M.N.A. सहब और D.I.G. सहब से है मैं एग्री करता हूँ डॉक्टर वहाब जो उन्होंने क्या कहा कि हमारे इंस्ट्यूशन्स जो हैं वो वीक हैं मैं इन से ये स्वाल करना चारूँ कि बेसिकली हमारे इंस्ट्यूशन्स तो शायद ये जिम्मेदारी जो भी तक गुफ्तगू ही मुझे यही लगा कि ये सारी विक्टम पे और मुझरम है उसी पे डाल दें, कि ये कर ले और ये कर ले और ये कर ले तो वो ठीक है, उनकी जिम्मधरी तो है, लेकिन इंस्टूशन कहा स्टेंड करते हैं, इसके बारे में बिलीज बताईए जाएगा चीख है बस, मैं अभी अपने पारलिस के तरफ वापस आ रही हूं, आपकी सवालात में हम जबाबार लेकें, पहले घजाला साहिबा की तरफ ही चले जाते हैं, और परदुख साफ आपका सवाल हैं। और बाकी भी जो सवाल किये गए तकरीबन यही कहा जा रहा है कि जो स्टेट की जिम्मधारी है और वो केसिस तो out of course settlements हो जाती है या बाहर आपस में पैसे वासे दे दिये जाते हैं, मिली भगत से केसिस खत्म हो जाते हैं, तो क्या स्टेट ओन कर सकती है ऐसे केसिस को? देखिए स्टेट की बहुत एहम जिम्मधारी है, इसको nullify नहीं किया जा सकता, ignore नहीं किया जा सकता और स्टेट का जो रोल है उसको चुपाया नहीं जा सकता है, स्टेट का सबसे बड़ा रोल है और स्टेट को ही implement करनी होते हैं अपने laws को enforce करना पड़ता है, वच उसके साथ स्टेट का भी एक रोल है, अगर एक ऐसा केस जो कि घर के अंदर हुआ खुदाना खास्ता या ऐसी कम्यूनिटी के अंदर हुआ महले में हुआ या किसी मस्जिद में हुआ, जब तक वो report नहीं होता, तब तक ना उसको security agencies address कर सकेंगी, ना ही उसको state own कर सकेगा, यह पहली ज किसम की कह रही हूँ, ना मैं उसकी जो से उन बच्चे के साथ जल्म किया है, चाहिए वो मर्द है या औरत, जिम्मेदारी जो है, वो community की है, जिम्मेदारी जो है, वो family की है, इसके समझने के लिए आप लोगों को vocal होना पड़ेगा, जो कि पढ़े लिखे लोग हैं, क्यों to school children भी हैं, तो school का भी रोल एक जगा फिर रुक जाता है, school को चाहिए कि parents को भी involve करें, ना सिर्फ इस बात के करने में, बलके और भी activities में, जहां बच्चों की जहनी नहिशनमा होती है, तो तमाम माश्रे का एक ये खामोश नहीं हो सकते कि जी state है, उसको खुद ही पता चल जाए और खुद ही जनाब security agency वाले आ जाएं, कहीं ना कहीं reporting का एक एहम रोल है, आपके घर में चोरी होती है, आपको report करना पड़ता है, आप ये करके कि जी कहीं खुदाना खासा, कल police वाले हमारे घर के रोस चकर लगाएंगे, या डाकू हमारा घर देख लेगा, सब को प जाए होती है, तो सब की जिम्हेदारी है उसको देखना और report करना, और report जब ही होगा, जब आप उस जहनी उसके निकलेंगे, कि बहुत बुरी बात है, इसको छुपाना चाहिए, जब किसी के साथ जल्म हो गया, तो उसकी बारे में बात साहिए, जो यहां पर सॉलिहा नही होना चाहिए, आप उसको छोड़े ना, आप उसको ज़रूर सजादे हैं, उसके मंतख की अंजाम तक उसके को पहुंचाएं, देखें, यह वाली जो child abuse का जो केस है, उसके अंदर कोई settlement नहीं है, out of court settlement का, गतल के केस का होता है out of court settlement बहुत सारे areas के अंदर, मगर यह जो किसी भी जिना का या बच्चे के साथ जियाती, जिन्सी जियाती के केस की, कोई out of court settlement का, कोई जुज़ नहीं है, यह गलत बात है, अगर वो बताएंगे नहीं, रिपोर्ट नहीं करेंगे, और खुदी सेटल करेंगे, उसमें सेट की जिमेदारी खतम हो जाती है बिकुज उसको पता ही नहीं, बट यू हाज तो रिपोर्ट, सब्सक्राइब कुछ कॉमेंट करने हैं करेंगे, बच्चे की जो education है बहुत जरूरी है, लेकिन यह एक चोटा सा component है, मेरा मतलब यह नहीं ता कि बच्चे को हम awareness ना दे about abuse जो हो रहा है उसके बारे में, लेकि यह कहना कि जी सब, यहां पे तो यह हो रहा है कि सारी जिमदारी बच्चे पे डाल रहे हैं, कि जी आप अपने आपको प्रोटेक्ट करो, आप गली में ना पिरो, आप बाहर में आ जाओ, आप स्कूल में जाओ, अब जब यह तरह के messages हम देते हैं, तो यह itself abuse है, आप बच् कूचे में भी इसी तरह करें, आप स्कूल में भी इसी यही करें, और पूरा माश्रा इसकी जीमदारी ले, अब मैं इस तरह आपको एक बात बता हूँ, जो violence है, domestic violence, या sexual harassment है, workplace का, इसके बारे में एक ही evidence है, जिससे ही कम हो सकता है, वो है reporting, क्या है reporting, जब रिपोर्ट करें तो आप, आपको लेबल किया जाएगा, आप को जीमदा मुजरिम कराद दिया जाएगा, आप victim भी होंगी और आप उसके बाद भी victimize होती रहेंगी, तो पिर कून होगा जो ये report करेंगा, ये इस तरह reporting का, जो हमारा एक, उसको जो manage करते हैं हम, वो इतना गलत तरीके से manage कर करते हैं, फिर एक tertiary prevention है, मैं उसके बार, tertiary prevention ये है कि आप families को protect करें, हाँ वो suicide victim के हो, हाँ वो abused के family हो, उनको, उनके rights हम कैसे protect करते हैं, उनको तो हम TV पे, मेडिया पे, और उनका, हम उनके साथ क्या क्या करते हैं, आप से अची तरह जानते हैं, पिर तीसरी बात ही है, जो जो है, already stigmatized दे, अब ये इन मुझरुबों को हम साथ का पेशन लेबल करके, उनको और victimize करते हैं, और वो पिर उसका बहुत बुरेरी percussions होते हैं, तो मेरा मतलब ये बिलकुल भी नहीं है, कि हम बच्चे को educate ना करें, लेकिन बच्चे को आप guilty ना बनाएं, सारी जिमदार लगिंग करवाएं, उनको फोबिक ना बनाएं, कि वो गली में भी ना आ जा सके, वहर किसी को देखे कि ये भी तो perpetrator है, ये भी perpetrator है, ये भी perpetrator है, सब इस तरह है, नाजरीन बात हम child abuse के हवाले से कर रहे हैं, और बहुत सारे सवलाद भी ऑडियन्स के तरफ से आए हैं, ग प्रेट का क्या रोल है, और गर्बंट इस तेमन में क्या एक्रामात कर रही है, गजायला साहिवा ने इसको रिस्पॉंड किया, अब एक मीटिंग की वज़ा से है, गजायला साहिवा जा रही है, आपका बहुत शुक्री है, ये बहुत इंपॉर्टन्ट टॉपिक है, और इस पे बहुत सारी बाते होने चाहिए, और कई प्रोग्राम होने चाहिए, मैं तब शुक्री है, जरूर हम इसको तुमारा भी बात करेंगे, आपको बहुत शुक्री है, गजायला साहिवा हम अपनी डिसकेशन को कंटिन्यू रखेंगे, नासीन सावलात हमने ओडिन्स के से लिए और उनके अभी जवाबाद जो है, हमारे पानलिस से रहे हैं, इसको रिस्पॉंड कर रहे हैं, बहुत आहम सवालात स्टुडेंट्स ने यहां पर उठाएं हैं, डॉक्रे तकार साहिबा जो सवालात आप से किये गए, मैं चाहिए हम तो इसको भी रिस्पॉंड कर कर सकता है और एसे बेटर भी और यह जो कैसा कर सबसे कर सकता है, परेंसको और ऑपराइंसको का क्वचह करते हैं, क्योंकि सबसे पहले तो हमें यह समझना पड़ेगा कि जो पर्परेटर्स हैं यह कोई नेसेसरली आउट्राइडर नहीं होते हैं यह हमी में से होते हैं बातवा कोई फैमिली मेंबर ही होता है रिपोर्ट ना करने के एक वज़ा वो भी है और इसलिए हमें बड़ा अलर्ट रहना पड़ता है और बच्चों को जो एजुकेशन में कहा रही हूँ मैंने बिल्कुल दिकर नहीं जा कि सेक्स एजुकेशन लेकिन जैसे हम बच्चों को यह समझाते हैं कि किसी अजनभी के साथ आपने नहीं जाना अगर कोई आदमी आपको बुलाता है चलो मैं तो मैं तुम्हें चलके टौफी ले दू तो आप ना जाएं आपने अकेले किसी के साथ नहीं जाना यह हम अपने बच्चों को समझाते हैं उसी तरह हमने कहने कि किसी के साथ आपने कोई गलत अगर आपको लगे कि वो गलत काम कर रहा तो आप ना करें उसका आप शोर में चाहें आप उस आदमी का हमें आपके बताएं उसको एडुकेट करना पड़ेगा आपको बच्चों को यह सेक्स का जिकर नहीं होगा लेकिन इवन फिजिकल अटानमी को वाइलेट नहीं करना जाएं डार्टर वहाब ने बहुत अच्छी तरह समझाया कि यह लोग जो हैं यह पागल नहीं है लेकिन इन में कुछ डिवल्मेंट्सल प्रॉब्लम्स हैं उनके सोशल और एमोशनल सेल्फ की ग्रोथ नहीं हुई है तो वो इसको गलत जगा इसमाल करते हैं मेरे ख्याल में जब हम सजा कर जिकर करते हैं तो एक्जम्पलरी सजा का हमें पसवर ही नहीं है एक आनमी को फांसी लगा दो बात खतम हो जाती है लेकिन जब दूसरे उस तरह क्या हो करेंगे तो थाबत हो जाता है तो उस आदमी का के उपर एक टैग लगा दिया जाता है जो उस आदर पहनना पड़ता है कि ये तर्दोफीलिक है ये सेक्शल उफेंडर है और उस आदमी की जूटी होती है कि जिस महले में रहे जिस फ्लैट में रहे वो रिपोर्ट करें लोकल थाने को और स्पेशली पार्क्स और ऐसी जगें जहां पे बच्चे आप्टार पे जाते हैं प्लेग्राउंड पेरिट्स भी जाते हैं तो उनको पता होता है कि इस एरिया में कोई उफेंडर है और उस बंदे का स्टिक्मेटाइज जो हो जाना है बड़ी बहुत भी बड़ी सदा है मेरे कान में फासी से भी जादा है बड़ी बड़ी बिकुल ठीक है अभी सेसल राउनर्स आपके परफ चलते हैं पर आप से जो सवालात किये गए हैं इस प्रकुल सवालात किये हैं स्टूोड़ी बड़ी ऐफ़ी से इन्टरिस्टिंग सवालात किये हैं स्टूड़िंट्स ने चार सवालात हुए थे तो मैं में रहाद दो को कलब कर लूगा जिसमें बात इनोंने की कि इसम्पाउंडिबल जहां बात हुई या किसी और बजा सेया तरीके से उसको शर्डल करें बट मैंने जो इसको शुरू में खुद रेफर किया था इस बात को कि ये एक प्रैक्टिकल इशू है क्योंकि हमारा जो कानून है criminal justice system उसमें accused जो होता है उसको benefit of doubt दिया जाता है कि किसी भी बेगुना शक्स को सुदा ना हो जाए बेशेक गुनादार जो है वो बाच भी जाए लेकिन चूंकि ये हमारा बहुत sensitive issue है बच्चों के साथ जो तशद्द वाला है इसको इसलिए मैंने कहा था कि हमें as a special case और special courts के अंदर इसको लेकर चलना चाहिए अब let's say अगर एक बच्चा आता है और वो अपना बयान देता है पुलीश में आगे कि जी मेरे साथ ये जाती हुई है ये मेरे साथ crime हुआ है तो उसको फिर हम लेकर आते हैं अपनी case file के अंदर उसका बयान record किया जाता है फिर जो वहां के evidence जो लोग दो मौजूद होते हैं किसी ने अगर देखा है वो evidence होती है फिर एक evidence होती है जो forensic evidence होती है जिसमें DNA का match किया जाता है तो इसमें सबसे important जो है वो victim की अपनी या complainant की अपनी जो evidence है वो बड़ी important होती है यह कुछ लकूनाज यह आप कहरें मजबूरियां हैं कानून में हमारे system में के खाली police police भी इसमें FIAR दे सकती है खुद इसमें कबलेने बन के और अगर आप लोगों ने देखा होगा जो यह case spending में हुआ था उसमें मैंने यह बात की भी थी आके even media के ओपर भी क्योंके we understand के बहुत सरी family सामें नहीं आती तो हमने यह कहा था कि police इसमें मुदई बनेगी और police इनके पर्चे भी दर्च करेगी लेकिन जिसा मैं आपको बता रहा था कि police का दर्च किया case है उसमें बहुत जरूरी है अगेन उस बचे का बियान आना court के अंदर और यह जो court का procedure है process है यह थोड़ा सा इसमें time लगता है जिसां यहां पर एक student नहीं बात की थी के जी अप crime होगे आप किस चीज की देर है but उस तमाम process को पूरा करने के लिए उसका रिमान लेना होता है बहुत सरी चीजें उससे हमें रिकवर्ट करनी होती है फिर एक case नहीं होता लेक्षे अभी तक तीन FIIs हो चुकी है उस शक्स के खलाफ तो हर case को लगदा लगदा जो है investigate किया जाता है और especially इस case के अंदर तो हमारी एक बड़ी high level की एक committee बन चुकी है investigation team बन चुकी है वो उसको investigate भी कर दी है ये case जिसना हम बात कर रहे हैं कि highlight हो गया तो इंशाला इसमें तो सारे procedures भी complete होंगे और इंशाला उसको सदा भी होगी ठीक है तो वो उसके हवाले से आपके हमासिक देना चाहिएंगी जरूरा उन्होंने ज़र सजा के अवाले से बात किती सजा तो बिल्कुल ज़रूरी है कि उनको सजा दी जाए लेकिन ऐसी जो लोग है इनको क्या समझती है आप क्यों इस किसम के अर्कतिन करते हैं मेरे खाल है कि उनकी psychology या नफियात definitely distorted होती है और जो एक criminal है वो भी किसी घर में बैदा हुआ है ना तो उसके बच्पन में उसकी upbringing कैसे हुई थी और national ma कैसी हुई थी उसकी parenting कैसी थी बीच में से सिरफ कुछ fraction है जो abuse अगर एक यह भी मेरे खाल में मित है कि जो abuser है वो abuse हुआ था बच्पन में not all क्यूंकि देखें बच्चियां ज्यादा abuse होती है लेकिन वो अब्यूजर तो नहीं बनती है cognitive या अधराकी फ्रेम पैदा हो रही होती है अपने जजबात को कैसे control करना है उसमें खराबी definitely होती है यह लोग बेहिस होते हैं दूसरे की तकलीफ को नहीं देखते हैं उनको अपना pleasure चाहिए होता है और एक बहुत important psychology में चीज़ होती है the ability to delay gratification यानि के अपनी impulse को, भूक को, सेक्स को, खुशी को किस तरह delay करना है, रोकना है, मुश्किल बरदाश करना है और एक higher goal की तरफ काम करना है, इन लोगों में वो develop नहीं हुई होती so definitely psychiatric patients जैसे दूक्टर वहाब कह रहे हैं कि criminal नहीं होते but in some sense these people have a distorted psychology, वो normal तो नहीं हम उनको कह सकते चैसल राना साहब, डॉक्टर इत्तकार साहबा, डॉक्टर आईशा मिनहास साहबा और अब्दिल महाब साहब हमारे साथ इस discussion में मौजूद रहे students की तरह से भी बहुत अच्छे सवाला आता है और child abuse के हावाले से हमने बात की, कि ये phenomenon है क्या और पाकिस्तान ने किस अच्छा की phenomenon मौजूद है जो लोग इसका शिकार होते हैं, जो बच्चे तशबूद का शिकार होते हैं उनकी जिन्दगी कैसे गुजरती है, और जो लोग इस जुर्म का रतकाब करते हैं उनकी नफियाती कंडिशन किस किसम की होती है उसके हावाले से भी हमने बात की, इदारों के किरदार के हावाले से भी बात की नो डाउट इदारों का जो किरदार है, वो बहुत आहम है उसको बहतर होना चाहिए, बहतर कवानीन आने चाहिए और सबसे बड़ी बात है तो उन पर implementation जरूर होनी चाहिए ताकि अगर इस किसम का कोई भी मुझरम गिरफतार होता है तो उसको सजा जरूर दीता है बाकी लोग भी इस जुर्म से दूर रहें और society भी जो है वो महफूज रख सके लेकिन इसके साथ साथ अगर हमने बात की है बच्चों के अवाले से कि उनको train करना है और जो parenting के issues है उन पर भी हमने बात की है कि वालबेन को कैसे educate करना है society को कैसे educate करना है awareness कैसे हमने create करनी है तो ये भी बहुत एक आहम चीज है ये वाहिद हल नहीं है इस मसले का लेकिन एक आहम चीज है जिस पर काम करने की जुरुत है इसके साथ ही नहीं कोदी को आज के प्रोग्रेम से जासर दीचिए अगली प्रोग्रेम में इंशाला आपसे दुबारा मुलाकात होगी अला आख लेव